Nawada के Warisliganj chini mill अब इतिहास के पन्नों में सिमट जाएगा। अब यहाँ से चीनी नहीं बल्कि डीजल और पेट्रोल की सेवा मिलेगी। Warisliganj chini mill पिछले उनतीस वर्षों से बंद पड़ा है, जिस कारण क्षेत्र में बेरोजगारी दर में काफ़ी वृद्धि हो चुकी है। रोजगार के अभाव में Nawada, नालंदा, शेखपुरा के सीमावर्ती लोग जो चीनी मिल से लाभान्वित थे, परदेश जाकर काम करने को विवश हो चुके थे। लेकिन अब सरकार चीनी मिल की ज़मीन को देश के बड़े उद्योग घरानों को दे चुकी है, जहां छोटा बड़ा उद्योग लग जाने के बाद क्षेत्रवासियों को घर में रोजगार मिलने की आस जगी है। आपको बताएं कि चीनी मिल की जमीन पर 610 करोड़ की लागत से petroleum oil and lubricant depot का निर्माण किया जाएगा। यह जमीन भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड को आवंटित की गई है। इस खबर के बाद प्रखंडवासियों में खुशी का माहौल है। बता दें कि एशिया महादेश में उन्नत चीनी उत्पादन के लिए मशहूर Nawada जिले का एकमात्र उद्योग Warisliganj chini mill उन्नीस सौ बानवे से तिरानवे पेराई सत्र के बाद से बंद हो चुका था। तीन दशक से मिल चालू नहीं हो पाया, लेकिन कुछ साल पूर्व बिहार सरकार चीनी मिल की भूमि बियाडा को सौंप चुकी थी। काफ़ी जद्दोजहद के बाद सरकार की नज़र चीनी मिल की 75 एकड़ ज़मीन पर पड़ी। Nawada, नालंदा, शेखपुरा, जमुई, लखीसराय, गया तथा मुंगेर आदि जिलों के किसानों की आर्थिक उन्नति में सहायक रहे इस बंद चीनी मिल को खुलवाने को लेकर हर बार केवल चुनावी मुद्दा बनता रहा, पर चालू नहीं हो सका। लेकिन अब Bharat petroleum corporation limited oil and lubricant depot स्थापित करेगी। जमीन आवंटित किए जाने के बाद बिहार उद्योग विभाग बियाडा ने इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी है। डिपो की स्थापना में करीब 610 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। बीपीसीएल के माध्यम से इस petroleum oil and lubricant depot में कच्चे तेल, रिफाइनरी उत्पादों जैसे motor spirit, superior kerosene oil तथा हाई स्पीड डीजल का पर्याप्त मात्रा में भंडारण किया जाएगा। कुछ माह पूर्व से मिल की प्रति जमीन की घेराबंदी की जा रही है। ग्रामीणों के साथ रास्ते को लेकर हुए विवादों को सरकारी अधिकारी सुलझाने का काम कर रहे हैं। बुधवार को बियाडा के कार्यकारी निदेशक Warisliganj पहुंचे थे। निरीक्षण के बाद उन्होंने चैनपुरा के ग्रामीणों से बात कर रास्ता की समस्या का समाधान निकालने का प्रयास किया। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा petroleum oil and lubricant depot को स्थापित किए जाने की खबर से जिलेवासियों में जहां प्रसन्नता है, वहीं वर्षों से बेरोजगारी का दंश झेल रहे नौजवानों, किसानों और मजदूरों एवं व्यवसाय से जुड़े लोगों को रोजगार मिलने की आस भी बढ़ी है। आपको बताएं कि ऐसे उद्योग बिहार के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बिहार से सबसे ज़्यादा पलायन होता है, क्योंकि बिहार के लगभग हर ज़िले में कोई ना कोई ऐसा मिल था जो कि अब बंद पड़ा है। लेकिन अब सरकार को फिर से हर ज़िले के लिए ऐसा पहल करना चाहिए जहां पर ऐसे बंद पड़े फैक्ट्रियों की ज़मीनों पर फिर से एक बार कारोबारी आ सकें और अपनी फैक्ट्री लगा सकें और बिहार के लोगों को बिहार में रोज़गार मिल सके।